हेलो फ्रेंड्स, आज हम NCERT geography class six का Chapter 8 डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है India climate vegetation and wildlife, यानी भारत की जलवायु, वनस्पति और वन्य जीवन। तो चलिए शुरू करते हैं। Weather. Weather is about day to day changes in the atmosphere. It includes changes in temperature, rainfall and sunshine. आज बादल छाए रहेंगे, रात को बारिश हो सकती है, अगले दो दिन तक आसमान साफ रहेगा। मौसम के बारे में ऐसी जानकारियां हमें न्यूज़पेपर या फिर टीवी द्वारा प्राप्त हो जाती हैं और अक्सर हम अपने आसपास लोगों को मौसम के बारे में बात करते हुए सुनते हैं कि लगता है आज बारिश आएगी या फिर आज बहुत ठंड होगी आदि। वातावरण में ऐसे बदलावों को वेदर यानी मौसम कहते हैं। वातावरण के इन बदलावों के अंतर्गत तापमान में बदलाव आना, रेनफॉल, सनशाइन आदि आते हैं। फॉर एग्जाम्पल, कभी बहुत गर्मी हो सकती है तो कभी बहुत ठंड, कभी धूप निकलती है तो कभी बादल छाए रह सकते हैं, कभी बहुत तेज हवाएं चलती हैं तो कभी वातावरण बिल्कुल शांत रह सकता है। आपने इस बात पर ध्यान दिया होगा कि जब लगातार बहुत दिनों तक गर्मी रहती है तब हमें ऊनी कपड़ों की कोई जरूरत नहीं पड़ती और इस दौरान ठंडी ठंडी चीजें खाने पीने का मन करता है, जैसे cold drink, ice cream, butter milk आदि। और जब लगातार ठंड रहती है तब ठंड से बचने के लिए हमें ऊनी कपड़े पहनने की जरूरत होती है। इस दौरान हमें गरम-गरम चीजें खाने पीने का मन करता है, जैसे गरम चाय, गरम-गरम गाजर का हलवा आदि। भारत में चार मौसम प्रमुख होते हैं। पहला सर्दी का मौसम जो दिसंबर से फरवरी तक रहता है। दूसरा गर्मी का मौसम जो मार्च से लेकर मई तक होता है। तीसरा बरसात का मौसम जिसे साउथ वेस्ट मानसून सीजन भी कहा जाता है। यह मौसम जून से सितंबर तक रहता है। चौथा पतझड़ का मौसम जिसे सीजन ऑफ रिट्रीटिंग मानसून भी कहा जाता है। यह मौसम अक्टूबर से लेकर नवंबर तक होता है। चलिए अब हम भारत के इन चार प्रमुख मौसम के बारे में थोड़ा डिटेल में समझते हैं।
फर्स्ट, कोल्ड वेदर सीजन और विंटर यानी सर्दी का मौसम। During the winter season the sun rays do not fall directly in the region. As a result, the temperatures are quite low in the northern India. सर्दी के मौसम के दौरान सूर्य की रेस क्षेत्र पर सीधी नहीं पड़ती, यानी तिरछी पड़ती है, इसलिए तापमान में बहुत गिरावट आ जाती है और हमें सर्दी का एहसास होता है। खास तौर पर नॉर्दर्न India में बहुत सर्दी होती है। सेकंड, हॉट वेदर सीजन और समर यानी गर्मी का मौसम। In the hot weather season, sun rays more or less directly fall in this region. Hot and dry winds called loo blow during the day. गर्मी के मौसम के दौरान सूर्य की रेस क्षेत्र पर सीधी पड़ती हैं, इसलिए तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तापमान में बढ़ोतरी की वजह से क्षेत्र में दिन के दौरान गर्म और शुष्क हवाएं चलती हैं। ऐसी हवाओं को लू कहा जाता है। Third, south west monsoon season और रेनी सीजन यानी दक्षिण पश्चिम मानसून या वर्षा का मौसम। The winds blow from Arabian Sea and Bay of Bengal towards the land. When these winds strike the mountain barriers, rainfall occurs. पहले हम जानते हैं कि मानसून का मतलब क्या होता है। हिंद महासागर और अरब सागर की ओर से भारत के दक्षिण पश्चिमी तट पर आने वाली हवाओं को मानसून कहते हैं। ये हवाएं भारत और उसके आसपास के देशों में भारी वर्षा कराती हैं। ये ऐसी मौसमी पवन होती हैं जो दक्षिणी एशिया क्षेत्र में जून से सितंबर तक सिर्फ चार महीने ही सक्रिय रहती हैं। इसलिए बारिश के मौसम को साउथ वेस्ट मानसून सीजन भी कहा जाता है। यह मानसून के आने तथा आगे बढ़ने का मौसम है। जैसा कि हमने अभी डिस्कस किया, इस मौसम के दौरान हवाएं अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल से जमीन की तरफ बहती हैं। जब हवाएं समुद्र से जमीन की तरफ आती हैं, तब अपने साथ नमी यानी मॉइस्चर भी लेकर आती हैं। और जब ये नमी वाली हवाएं पहाड़ों से टकराती हैं, तब बारिश होती है। Fourth, season of retreating monsoon और ऑटम यानी मानसून के लौटने का मौसम या शरद ऋतु। Winds move back from the main land to the Bay of Bengal. The southern parts of India, particularly Tamil Nadu and Andhra Pradesh, receive rainfall in this season.
यह समय मानसून के वापस लौटने का होता है। इस मौसम के दौरान आमतौर पर आसमान साफ रहता है, जिसे अक्सर शीतकालीन मानसून के रूप में जाना जाता है। तापमान तेजी से गिरता है। इस मौसम के दौरान हवाएं जमीन से वापस बे ऑफ बंगाल की ओर जाती हैं। इस मौसम में भारत के दक्षिणी हिस्सों में, खास तौर पर तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश में वर्षा होती है। अब हम जानते हैं Climate यानी जलवायु के बारे में। किसी स्थान पर अनेक वर्षों में मापी गई मौसम की औसत दशा को जलवायु कहते हैं। अगर Climate यानी जलवायु को आसान शब्दों में समझे तो किसी इलाके का किसी एक तरह का औसत मौसम अगर लंबे समय से बना रहता है तो उसे उस इलाके की जलवायु कहा जाता है। जहां मौसम कुछ दिनों या घंटों में बदल सकता है, वहीं जलवायु बदलने में सैकड़ों हजारों साल का समय लगता है। भारत की जलवायु को मोटे तौर पर मानसूनी जलवायु कहा जाता है। मानसून शब्द अरबी भाषा के मौसम से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है मौसम। Due to India's location in the tropical region, most of the rain is brought by monsoon winds. क्योंकि भारत ट्रॉपिकल रीजन में स्थित है, इसलिए ज्यादातर वर्षा मानसूनी हवाओं की वजह से होती है। भारत में खेती-बाड़ी बारिश पर ही निर्भर है। अच्छे मानसून का मतलब है पर्याप्त बारिश और उचित मात्रा में फसल का उत्पादन। यदि मानसून कमजोर रहता है या खराब रहता है या फिर एक साल के लिए आता ही नहीं है, तो इसके परिणाम स्वरूप फसल प्रभावित होगी। कुओं में पानी का स्तर नीचे चला जाएगा। गर्मियां लंबे समय तक रहेंगी। किसी भी जगह की जलवायु चार वजहों से प्रभावित होती है। फर्स्ट, लोकेशन यानी स्थिति, सेकंड, एल्टीट्यूड यानी ऊंचाई, third, distance from the sea यानी समुद्र से दूरी, एंड फोर्थ is relief. इसलिए भारत के हर क्षेत्र की जलवायु अलग-अलग है। फॉर एग्जाम्पल, राजस्थान के जैसलमेर और बीकानेर में बहुत गर्मी होती है, जबकि जम्मू कश्मीर के द्रास और कारगिल में बहुत ज़्यादा ठंड रहती है।
Coastal places like Mumbai and Kolkata experience moderate climate. तटीय इलाके जैसे मुंबई और कोलकाता में सामान्य Climate रहता है। तटीय इलाकों में ना ज़्यादा गर्मी और ना ज़्यादा ठंड होती है। तट के करीब होने की वजह से इन इलाकों में बहुत नमी रहती है। दुनिया में सबसे ज़्यादा बारिश मेघालय के मौसिनराम में होती है, जबकि राजस्थान के जैसलमेर में कभी-कभी पूरे साल बारिश ही नहीं होती। हम अपने आसपास विभिन्न प्रकार के पौधे देखते हैं। हरी हरी घास पर खेलना कितना अच्छा लगता है। छोटे छोटे पौधों को बुशेस और श्रब्स कहा जाता है, जैसे कैक्टस, फ्लावरिंग प्लांट्स आदि। अगर पेड़ों की बात करें तो कुछ पेड़ों में बहुत सारी शाखाएँ और पत्तियाँ होती हैं। फॉर एग्जाम्पल नीम का पेड़, आम का पेड़ आदि। और कुछ पेड़ों में बहुत कम पत्तियाँ होती हैं, जैसे पाम ट्री। अब जानते हैं नेचुरल Vegetation के बारे में। ऐसी घास, झाड़ियाँ और पेड़ जो बिना किसी हस्तक्षेप के और बिना किसी इंसान की मदद के ग्रो हो जाते हैं, उन्हें नेचुरल Vegetation यानी प्राकृतिक वनस्पतियाँ कहते हैं। विभिन्न प्रकार की नेचुरल Vegetation अलग-अलग क्लाइमेटिक कंडीशंस यानी अलग-अलग जलवायु की स्थितियों पर निर्भर है। इन क्लाइमेटिक कंडीशंस में वर्षा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। Due to varied climatic conditions, India has a wide range of natural vegetation. विभिन्न प्रकार की जलवायु स्थितियाँ होने की वजह से भारत में नेचुरल Vegetation की विस्तृत श्रृंखला है। Why are forest necessary? जंगल क्यों जरूरी है और इनका हमारे जीवन में क्या महत्व है? They perform various functions. जंगल हमारे लिए बहुत उपयोगी हैं क्योंकि यह हमारे लिए बहुत सारे महत्वपूर्ण कार्य करते हैं। Plants release oxygen that we breathe and absorb carbon dioxide. पेड़ पौधे ऑक्सीजन छोड़ते हैं जिसे हम सांस के रूप में लेते हैं और पेड़ पौधे कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं। अगर वृक्ष नहीं होंगे तो ऑक्सीजन नहीं होगी और हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी पर मौजूद सभी प्राणियों के लिए ऑक्सीजन कितनी जरूरी है। The roots of the plants bind the soil, thus they control soil erosion. पेड़ पौधों की जड़ें मिट्टी को बांधे रखती हैं जिससे सॉइल इरोजन नियंत्रित रहता है। अगर घने जंगल ना हो तो मिट्टी हवा पानी द्वारा बह जाए।
जंगल से हमें फर्नीचर बनाने के लिए लकड़ी मिलती है। ईंधन की लकड़ी, पशुओं को खिलाने के लिए चारा, औषधीय पौधे, जड़ी बूटियां, लाख, शहद, गोंद आदि मिलते हैं। तो देखा आपने, फॉरेस्ट हमें कितना कुछ देते हैं। पशु पक्षियों और अन्य विभिन्न प्रकार के जीवों के लिए जंगल उनका प्राकृतिक घर है और हम उनके घर को लगातार डिस्ट्रॉय करते जा रहे हैं। पेड़ों को अंधाधुंध काटने की वजह से प्राकृतिक वनस्पतियां भी काफी हद तक समाप्त होती जा रही हैं। हमें ज्यादा से ज्यादा पेड़ लगाने चाहिए और उनको कटने से बचाना चाहिए और हमें ज्यादा से ज्यादा लोगों को पेड़ों के महत्व के बारे में बताना चाहिए। भारत हर साल जुलाई के पहले सप्ताह में वन महोत्सव मनाता है। वन महोत्सव का मुख्य उद्देश्य भारत के प्रत्येक नागरिक को हफ्ते में एक पौधा लगाने के लिए प्रोत्साहित करना है। वन महोत्सव जैसे स्पेशल प्रोग्राम में हम ज्यादा से ज्यादा लोगों को आमंत्रित कर सकते हैं, जिससे कि हम हमारी पृथ्वी को हरा भरा रख सकें। अब हम Wildlife यानी वन्य जीवन के बारे में जानेंगे। हम सब जानते ही हैं कि जंगल विभिन्न प्रकार के पशु पक्षियों का घर है। वनों में जंतुओं की हजारों प्रजातियां रहती हैं। वनों में विभिन्न प्रकार के reptiles, amphibians, mammals, birds, insects और वॉर्म्स बहुत बड़ी संख्या में रहते हैं। टाइगर हमारा नेशनल एनिमल यानी राष्ट्रीय पशु है। टाइगर हमारे देश के विभिन्न हिस्सों में पाया जाता है। एशियाटिक लॉयंस गुजरात के गिर फॉरेस्ट में रहते हैं। हाथी और एक सींग वाले गैंडे असम के जंगलों में रहते हैं। हाथी केरल और कर्नाटक में भी पाए जाते हैं। ऊंट भारत के रेगिस्तान और जंगली गधे कच्छ के रण में पाए जाते हैं। जंगली बकरी, हिम तेंदुआ, भालू आदि हिमालय में पाए जाते हैं। इनके अलावा और भी बहुत से जानवर हमारे देश में होते हैं, जैसे बंदर, सियार, भेड़िया, नीलगाय, चीतल आदि। भारत में विभिन्न प्रकार के बहुत सारे पक्षी भी होते हैं। पीकॉक यानी कि मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है।
ऐसे पक्षी जो आमतौर पर भारत में हर जगह पाए जाते हैं वे हैं पैरेट, पिजन, मैना, गीज, बुलबुल, डक। देश में बहुत सारे बर्ड सेंचुरीज यानी पक्षी उद्यान हैं। ये इसलिए बनाए गए जिससे कि हम पक्षियों को उनका प्राकृतिक घर दे सकें। ये उद्यान पक्षियों को शिकारियों से भी बचाते हैं। भारत में सांपों की सैकड़ों प्रजातियां पाई जाती हैं। इन प्रजातियों में से कोबरा और क्रेत प्रमुख हैं। मनुष्य औद्योगिकरण और शहरीकरण आदि की वजह से पेड़ों की निरंतर कटाई कर रहा है। वनों की लगातार कटाई की वजह से जीव जंतुओं को तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है। लापरवाही से वनों की कटाई और बेरहम शिकारियों की वजह से ही भारत में वन्य जीवों की प्रजातियां तेजी से घट रही हैं। बहुत सी प्रजातियां तो समाप्त भी हो चुकी हैं। वन्य जीवों की प्रजातियों को बचाने के लिए बहुत से नेशनल पार्क, सेंचुरीज यानी पशु विहार और बायोस्फीयर रिजर्व्स यानी जीव मंडल आरक्षित क्षेत्र स्थापित किए गए हैं। सरकार द्वारा हाथियों और बाघों को बचाने के लिए प्रोजेक्ट टाइगर और प्रोजेक्ट एलिफेंट जैसे महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट चलाए जा रहे हैं। वन्य जीवों के संरक्षण में हम भी अपना योगदान दे सकते हैं। हम ऐसी चीजों को खरीदने से इनकार कर सकते हैं जो जानवरों के विभिन्न अंगों जैसे bones, horns, fur, skin, feathers से बनी हो। हर साल हम अक्टूबर के पहले सप्ताह को वन्य जीव सप्ताह के रूप में मनाते हैं, जिससे कि वन्य जीवों के निवास को संरक्षित रखने के लिए जागरूकता लाई जा सके। कुछ पक्षी जैसे pintail duck, curlew, flamingo, osprey, little stint हर साल सर्दी के मौसम में हमारे देश में आते हैं। सबसे छोटी लिटिल स्टिंट का वजन लगभग 15 ग्राम होता है। वह आर्कटिक क्षेत्र से 8000 किलोमीटर की दूरी तय करके भारत आती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अपने विचार कमेंट करके बताएं। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और सब्सक्राइब करने के साथ नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें। See you in the next video. Till then goodbye. Thank you so much. Thanks for watching.